Hello students, NK Mittal law class में आपका स्वागत है। मेरा नाम nidhi mittal है। आपका जो UGC NET का पेपर होता है, अगर उसमें आपका सेकंड पेपर law से रिलेट करता है तो आप सिलेबस देखिएगा, उसमें Family Law आपके सिलेबस में है। मैंने उसी में से एक टॉपिक लिया है adoption का। Adoption की जो हम बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं इसमें हिंदू Adoption मेंटेनेंस एक्ट के तहत। आज हम यहाँ पर बात करेंगे person who may be adopted. आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन यह पूछा जा सकता है इसके रिगार्डिंग, ये बताइए हिंदू Adoption मेंटेनेंस एक्ट का वो कौन सा सेक्शन है जो ये बताता है वैलिड adoption के रिक्वायरमेंट बताए गए हैं जिसमें, तो वो कौन सा सेक्शन है, वो होगा सेक्शन सिक्स। क्या रिक्वायरमेंट बताए गए हैं वैलिड adoption के रिगार्डिंग? तो पहला adoption के रिगार्डिंग एक रिक्वायरमेंट यह होता है, सबसे पहले ये देखा जाता है कि वो कौन लोग हैं जो किसी बच्चे को, बेटा या बेटी को adoption में रिसीव कर रहे हैं। सेक्शन सेवन बताता है कोई भी हिंदू पुरुष अगर किसी बच्चे को adoption में ले रहा है तो उसमें क्या कैपेबिलिटी होनी चाहिए। सेक्शन एट कहता है कि अगर कोई हिंदी, हिंदू महिला किसी बच्चे को adoption में रिसीव कर रही हैं, उनमें क्या कैपेबिलिटी होनी चाहिए। अगर इनमें मैरिड है, अगर आदमी जो है वो शादीशुदा है या महिला अगर मैरिड है, तब इस संबंध में क्या प्रक्रिया होगी। क्लासेस हो चुकी हैं इनके रिगार्डिंग। धारा नौ जो है वो यहाँ पर यह बताती है कि जो लोग बच्चे को adoption में दे रहे हैं वो लोग कौन होंगे। माता पिता बच्चे को adoption में दे सकते हैं, पर माता पिता में adopted फादर मदर इंक्लूड नहीं किए जाते हैं। गार्जियन बच्चे को adoption में दे सकते हैं, लेकिन कोर्ट की परमिशन यहाँ पर उनके लिए बहुत ज़रूरी होगी। क्या परिस्थितियाँ होंगी जब गार्जियन बच्चे को adoption में दे सकते होंगे? ये आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में इस तरह के क्वेश्चन आंसर पूछे जा सकते हैं। आज जिस रिक्वायरमेंट की हम बात करेंगे, आज हम बात करेंगे person who may be adopted, कौन से बच्चे को adoption में दिया जा, लिया जा सकता है हिंदू Adoption मेंटेनेंस एक्ट के तहत। सेक्शन टेन की आज हम यहाँ पर बात करने जा रहे हैं। हम कौन से सेक्शन की बात कर रहे हैं? सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर यह बनता है, हिंदू Adoption मेंटेनेंस एक्ट का वो कौन सा सेक्शन है जो ये बताता है कि जिस बच्चे को adoption में दिया जाना है वो कौन होगा। वो सेक्शन टेन है यहाँ पर। सबसे पहली उसमें विशेषता क्या बताई गई है उस संबंध में, हिंदू Adoption मेंटेनेंस एक्ट के सेक्शन टेन में साफ कहा गया है वो व्यक्ति जिसको adoption में दिया जा रहा है, adoption में रिसीव करा जा रहा है, वो हिंदू होना चाहिए। सबसे ज़रूरी बात यह, उसको पहले से कहीं और adoption में नहीं होना चाहिए। He or she has not be already been adopted, वो adopted नहीं होना चाहिए पहले से।
जिस भी बेटा या बेटी को adoption में गिव एंड टेक किया जा रहा है, ज़रूरी ये होना चाहिए कि वो मैरिड नहीं होना चाहिए। क्या ज़रूरी है? वो मैरिड नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन बन गया एक और, लेकिन वो कौन सी परिस्थिति होगी जिसमें एक मैरिड पर्सन को भी adoption में लिया और दिया जा सकता है? जब यहाँ पर पहले ये साबित कर दिया जाए कि जो पार्टीज़ हैं इस adoption में आने वाली, उनके यहाँ पर यह जो कस्टम है, उनके यहाँ पर इस तरह का कस्टम है, उनके कस्टम के तहत किसी भी मैरिड पर्सन को adoption में लेने का परमिशन है, तब फिर यहाँ पर एक मैरिड पर्सन को भी adoption में लिया जा सकता है। जिस व्यक्ति को adoption में लिया जा रहा है उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? वो पंद्रह साल कंप्लीट नहीं करना चाहिए। एक क्वेश्चन यह बन गया, जिस व्यक्ति को adoption में लिया और दिया जा रहा है उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? वो पंद्रह साल कंप्लीट नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्या कोई ऐसा व्यक्ति जो पंद्रह साल आयु कंप्लीट कर चुका है उसको adoption में लिया और दिया जा सकता है? हाँ, पर कब? अगर वहाँ पर पार्टी ये साबित कर दें कि उनके यहाँ पर जो कस्टम है वो इस बात को अलाउ करती है, तब यहाँ पर इस संबंध में who have complete the age of fifteen years being taken in adoption. तो इसी के रिगार्डिंग सेक्शन टेन के अंतर्गत बताया गया है कि वो कौन लोग होंगे जिनको adoption में रिसीव किया जा सकता है, उनमें क्या विशेषताएं उनमें होनी चाहिए। तो अच्छी तरह से आप इन विशेषताओं को नोट कर लीजिए। वो हिंदू होना चाहिए, पहले से adopted नहीं होना चाहिए, जनरल स्पीकिंग वो मैरिड नहीं होना चाहिए, लेकिन किन कंडीशंस में हम ऐसा कर सकते हैं। जनरल स्पीकिंग वो फिफ्टीन ईयर्स की एज कंप्लीट नहीं होनी चाहिए, पंद्रह साल से कम का होना चाहिए, लेकिन कब यहाँ पर पंद्रह साल के पर्सन को भी adoption में रिसीव किया जा सकेगा। तो इन बातों को आप ध्यान रखिए और इसी के साथ यहाँ पर आपकी आज की क्लास कंप्लीट हो।